हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे और CLC की एक यूनिक सीरीज स्टार्ट होने जा रही है। JEE Advanced के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हम टॉपिक वाइज आपके लिए लेके आए हैं। तो अब तक अगर आपने CLC के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पूरे प्रीवियस ईयर के हम 2013 से लेके 2019 तक जितने क्वेश्चन आए हुए हैं उनमें मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चन को हम छोड़ेंगे, बाकी मोस्ट क्वेश्चन जो हैं वो आपके लिए आपके लिए डिटेल से यहाँ उनका हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन किस लेवल के आ रहे हैं ये भी देखेंगे, उसके इर्द गिर्द क्या कंसेप्ट बनेगा हम इसको भी यहाँ डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला टॉपिक जो अपना है वो है nomenclature, isomerism, general organic chemistry and hydrocarbon. मतलब अप टू Hydrocarbon 2016 टू 2020 तक जितने क्वेश्चंस JEE Advanced में आए हैं उनका हम यहाँ पे सॉल्यूशन करने वाले हैं। ठीक है, तो first question, the correct order of acidity for the following compound. आपको एक कंपाउंड दिया हुआ है, उसका एसिडिटी का करेक्ट ऑर्डर आपसे पूछा हुआ है। तो यहां ये देखें कि क्वेश्चन जो बिलोंग कर रहा है वो एसिडिटी से कर रहा है और क्वेश्चन जो है वो है GOC का, General Organic Chemistry का क्वेश्चन है। कैसे चेक करते हैं एसिडिटी को? तो सभी को पता होगा कि एसिडिटी को कैसे चेक करते हैं कि एसिडिटी जो है, acidity is directly proportional to minus R minus H minus I और inversely proportional to plus R plus H और प्लस आई। ये सिंपल सा कंसेप्ट देखते हैं, बट इस अदर फैक्टर भी होते हैं जो एसिडिटी को इफेक्ट करते हैं। जैसे मैं ये बात करूं, यहां से एसिडिटी शो करेगा कार्बोक्सिलिक एसिड से, ये भी एसिडिटी शो करेगा कार्बोक्सिलिक एसिड से, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से और ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से। अब यहां पे इस OH का प्लस आर लगेगा और यहां इस OH का मेटा पोर्शन पे है तो माइनस आई लगेगा। अब शुरू वाले जो दोनों कंपाउंड है ना, इनमें यहां ऑब्जर्व हुआ हमें ऑर्थो इफेक्ट और यहां भी हमें ऑब्जर्व हुआ है ऑर्थो इफेक्ट। तो एसिडिटी का एक कंसेप्ट और होता है, उसको हम समझाते हैं और आगे चलते हैं। देखो कैसे हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। Stability of conjugated base increase, conjugated base की स्टेबिलिटी अगर बढ़ेगी, acidity of its conjugated acid क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो ये वाला जो कंपाउंड है ना, एक तो आपके पास ये वाला कंपाउंड है CO और ये OH, ये OH और ये OH, एक ये वाला कंपाउंड है COH और ये OH और ये OH। ये एसिडिटी शो करेगा तो ये H जाएगा, इसका नेगेटिव चार्ज यहां आएगा, इसका कॉन्जुगेटेड बेस ये बनेगा। ये एसिडिटी शो करेगा तो नेगेटिव चार्ज यहां आएगा। अब यहां इन तीनों ग्रुपों के बीच में क्या हो रहा है, रिपल्सन हो रहा है। ठीक है, यहां ये तीनों ग्रुप एक ही प्लेन में जो नजर आ रहे हैं, रिपल्सन हो रहा है। इस रिपल्सन की वजह से ये वाला जो ग्रुप है To minimise, to minimise repulsion, ठीक है, इन ऑर्डर टू मिनिमाइज, ऐसे लिख सकते हैं, in order to minimise repulsion CO group goes out of the plane, और ये CO ग्रुप जो है वो आउट ऑफ द प्लेन हो जाएगा। और यहां रिपल्सन ज्यादा हो रहा है, इसमें मोर रिपल्सन हो रहा है, जिसको हम बोल देते हैं सर इफेक्ट बोल देते हैं या ऑर्थो इफेक्ट बोल देते हैं। यहां पे क्या हो रहा है, वन साइड से रिपल्सन हो रहा है तो यहां लेस रिपल्सन हो रहा है। तो यहां तो ये पॉसिबिलिटी बंद हो गई, रिंग के साथ रेजोनेंस नहीं दिखाएगा, क्योंकि मैंने बोला in order to minimise repulsion CO group goes out of the plane, ये आउट ऑफ द प्लेन हो जाएगा। यहां हो सकता है रिपल्स, ये रेजोनेंस हो रहा हो but less have less reso with ring, but ये रिंग के साथ रेजोनेंस क्या रखेगा, लेस रखेगा, क्योंकि यहां भी क्या हो रहा है, रिपल्सन हो रहा है। अब अगर ये वाला रेजोनेंस नहीं हुआ तो ये वाला, ये जो है CO minus stabilize by equivalent resonating structure, ये वाला जो ग्रुप है वो स्टेबलाइज होगा इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से, क्योंकि रेजोनेंस, रेजोनेंस रीजन जो है वो केवल ये वाला है, ये वाला, तो केवल इस पार्ट में रेजोनेंस होगा। यहां भी मोस्ट ऑफ रेजोनेंस जो होगा वो इस पार्ट में होगा। तो यहां percentage of equivalent resonating structure बहुत ज्यादा आएंगे, इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से स्टेबलाइज होगा कॉन्जुगेटेड बेस, और ये ऐसा होगा तो इसकी एसिडिटी बढ़ जाएगी। तो मोस्ट एसिडिक तो ये रहेगा, क्योंकि यहां रिंग के साथ रिपल्सन मिनिमम है, क्योंकि रिंग के साथ रिपल्सन होता है तो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बनती है, तो ये इसी में यहां ही रेजोनेंस होगा। और इसमें रिंग के साथ रेजोनेंस पूरी तरह खत्म नहीं हुआ है, तो यहां इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का परसेंटेज कम आएगा, बट ये दोनों ही कंपाउंड उन दो कंपाउंड से ज्यादा एसिडिक नेचर के रहने वाले हैं। क्वेश्चन पे आते हैं अपने क्वेश्चन पे जो दिया हुआ है एसिडिटी ऑर्डर हमें पूछा है, तो एसिडिटी ऑर्डर देखो सबसे ज्यादा ये हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा। ये दोनों क्यों है? Stability of conjugated base by equivalent resonating structure, और ये वाला पॉसिबिलिटी यहां बंद हो गया और यहां भी ये बहुत वेरी क्या है, लेस है, तो इसको हम बोल देते हैं ऑर्थो इफेक्ट। कौन सा इफेक्ट बोल देते हैं? ऑर्थो इफेक्ट। और ये extreme form of ortho effect उसमें ज्यादा लगेगा, ओनली बेस करता है साइज पे, नंबर ऑफ ग्रुप के, दोनों ग्रुप लगा दिए तो ज्यादा रिपल्सन होगा। तो इसका आंसर अगर हम देखें तो सबसे पहले फर्स्ट आएगा, फिर सेकंड आएगा, फिर थर्ड आएगा, फिर फोर्थ आएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो first is correct answer. Next question, Is very simple question. The IUPAC name of the following compound is R. इस कंपाउंड का आपको आईयूपीएसी नेम बताना है। तो आईयूपीएसी नेम का रूल क्या है? सबसे पहले नंबरिंग करते हैं, CH3 और ये Cl, ये भी सब्स्टिट्यूएंट है और ये भी क्या है, substituent, both are, both are substituent, दोनों ही सब्स्टिट्यूएंट है। तो अल्फाबेटिकली ऑर्डर से नंबर करेंगे, तो इसको 1, इसको 2, इसको 3 और इसको 4। तो 1 क्लोरो 4 मिथाइल बेंजीन, ये वाला नेम सही है। फिर 1 मिथाइल 4 क्लोरो बेंजीन सही नहीं है, do not follow alphabetically order, ये do not follow alphabetically order, alphabetically order क्या नहीं कर रहा है, ये फॉलो नहीं कर रहा है, do not follow alphabetically order. 4 chlorotoluene, तो हम यहां जो टोलुइन है ना, ये वाला कंपाउंड है CH3, ये वाला, ठीक है, इसको हम consider as a base name, consider as a base name, इसको हम बेस नेम में कंसिडर करेंगे, इसका नाम है टोलुइन। तो इसके यहां पे अगर मैं 4 नंबर पे Cl लगा देता हूं तो ये 1 2 3 4, ठीक है, तो बेस नेम के कंसिडर पे मैंने किया है तो 4 क्लोरोटोलुइन हो जाएगा। फिर 4 मिथाइल क्लोरोबेंजीन ना, इसमें पोजीशन ऑफ क्लोरो नहीं है, कहां पे है क्लोरीन, ये पोजीशन नहीं है, तो ये भी गलत है। तो इसका मतलब आंसर जो जाएगा वो जाएगा फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड आंसर इसका क्या जाएगा, करेक्ट आंसर होगा, कोई डाउट? चलो next, the correct statement are the following addition reaction. तो यहाँ पे इनका एडिशन रिएक्शन का स्टीरियो एक सिंपल सा कंसेप्ट है, वो आपको पता होना चाहिए, उसी के कंसेप्ट पे हम इसको करने वाले हैं। तो देखते हैं कि कैसे होगा। क्वेश्चन को सॉल्व करें पहले, उससे हम ये देख पा रहे हैं कि ये वाली जो है वो ट्रांस है और ये वाली जो है वो है सिन है। ट्रांस को मैं एंटी बोल सकता हूं और सिन को मैं सिस बोल सकता हूं। इन पे एडिशन करवाया है और पूछा है प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो करते हैं सॉल्व। देखें, ध्यान रखें ड्यूरिंग एडिशन रिएक्शन आपको ये दिया हुआ है एंटी और एडिशन करवाया Br2 का, तो Br2 का एडिशन भी कैसा होता है, एंटी। बोथ आर सिमेट्रिकल, ये दोनों ही सिमेट्रिकल है, इसमें भी सिमेट्रिकल मतलब इधर भी CH3, इधर भी CH3, इसमें भी Br Br, both are symmetrical.
तो जब एंटी पे एंटी एडिशन होता है, एंटी पे एंटी एडिशन होता है तो मीजो बनता है। क्या बनता है? मीजो। कैसे? सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ये बी आर, ये बी आर, एच एच और ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ये बी आर एच और ये बी आर और एच। अब ये दोनों क्या है? आइडेंटिकल मीजो कंपाउंड है। और अगर सिन पे एंटी करवाता हूं, ये सिन है और बी आर टू का एडिशन मैंने बोला कैसा होता है? एंटी, तो सिन पे एंटी एडिशन होता है तो क्या बनता है? थ्री ओ पेयर ऑफ एनाइंशियोमर। क्या बनता है? Three O pair of enantiomer. तो देखिए आप इधर सी एच थ्री, सी एच थ्री, ये बी आर एच, मेरे को थ्री ओ बनाना है, ये B R H, same side नहीं रखूंगा वरना इरिथ्रो बन जाएगा, और साथ में साथ इसकी बनेगी मिरर इमेज, ये बी आर, ये एच, ये एच, बी आर, मतलब ये क्या बना आपके पास? पेयर ऑफ एनाइंशियोमर, या फिर मैं बोलूं इसको रेसेमिक मिक्सर, या फिर मैं बोलूं इसको रेसेमिक मिक्सर। तो फर्स्ट वाले में जो क्या बना है, मीजो बना है, बोथ आर आइडेंटिकल, सेकंड में बना है वो दोनों क्या है? Racemic mixture, pair of enantiomer. और बी आर टू का एडिशन कैसा होता है? एंटी। अब ऑप्शन को हम रीड करते हैं, क्या बोला है? Bromination proceed through trans addition in both the reaction, clear. Trans का मतलब मैं बोल सकता हूं anti addition, anti addition. O and P, ये वाले ओ एंड पी जो सिस पे करवाया है, O and P are identical molecule ना, मिरर इमेज है, अभी हमने बनाया, इसमें क्या बना था? इसमें बना था अपने पास थ्री ओ पेयर ऑफ एनाइंशियोमर, ये बना था अपने पास, इसमें बना था three O pair of enantiomer. M and O and N and P are pair of diastereomer, definitely diastereomer है, क्योंकि देखो इधर सी एच थ्री, ये सी एच थ्री, ये बी आर, ये बी आर एच एच, और दूसरा ये सी एच थ्री, ये C H three B R H और ये बी आर और एच। अब ये वाला थ्री ओ, ये थ्री ओ है, ये मीजो है, तो थ्री ओ और मीजो ये डायस्टेरोमर हो गया ना भाई, ऊपर वाले पे सेम रहा, नीचे वाले पे चेंज हो गया, तो ये सही बात है कि M and O and N and P, M and O N and P, क्योंकि ये दोनों तो आइडेंटिकल ही है ना, तो ये भी सही है। M and O and N P are two pair of enantiomer ना, ये पेयर ऑफ एनांशियोमर नहीं है, तो इसका आंसर जो जाएगा वो जाएगा ए और सी, ए और सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
पूछा हुआ है among the following the number of aromatic compound. इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा सही कर लें, ये ऐसा है, ऐसा स्ट्रक्चर है, ठीक है। पूछा है एरोमेटिक कंपाउंड क्या है, तो एरोमेटिक कंपाउंड होता क्या है, follow four n plus two pi और क्या होना चाहिए, planar structure. Four n plus two pi follow करता हो और प्लेनर स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो ये तो प्लेनर नहीं है क्योंकि यहाँ पे क्या आ गया, sp3 आ गया, तो ये स्ट्रक्चर कैसा हो गया, नॉन प्लेनर। एनपी का मतलब नॉन प्लेनर है, तो ये एरोमेटिक नहीं है, ठीक है। इसके बाद इसकी बात करें तो टू टू और फोर, दो वन पाई इलेक्ट्रॉन के दो इलेक्ट्रॉन और इसके, तो ये फोर पाई, फोर पाई इस फॉर्मूले को फॉलो नहीं करेगा, ये एंटी एरोमेटिक है। ये वाला टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है क्योंकि टू इसका पॉजिटिव वाले का जीरो मानना है और एन की वैल्यू यहाँ पे जीरो हो जाएगी, तो ये एरोमेटिक है। ये वाला यहाँ पे sp3 आ गया तो ये वाला एरोमेटिक नहीं होगा। यहाँ पे ये वाला एरोमेटिक है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, तो ये भी एरोमेटिक है। इसकी बात करें तो ये एंटी एरोमेटिक हो गया, क्यों? क्योंकि two two four, four pi electron आ रहा है, वो पाई इवन नंबर नहीं आना चाहिए जो फोर की टेबल में आता है। फोर की टेबल में, टेबल वाला अगर इवन नंबर है तो वो सिस्टम फोर एन पाई है, फोर एन प्लस टू पाई नहीं है। ये वाला सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, ये एरोमेटिक है। इसमें ये वाली ring benzene ring type structure होगी, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो रहे हैं तो ये भी एरोमेटिक है। इसमें भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो तो ये भी एरोमेटिक है और ये भी एरोमेटिक है। तो वन टू थ्री, उसके बाद फोर और ये फाइव, तो आंसर इसका जो जाएगा जीरो जीरो फाइव। इतनी स्पीसीज इसमें क्या है, एरोमेटिक है। नेक्स्ट, ये बहुत शानदार क्वेश्चन था, बेहतरीन क्वेश्चन था। For the given compound X the total number of optically active stereoisomers. अब क्वेश्चन का ध्यान रखें, उसने केवल ऑप्टिकली किसकी बात की है, एक्टिव स्टीरियोआइसोमर की बात की है, ठीक है, बताना है। और आपको ये बोला है कि जहां ये बॉन्ड दिखाया गया है, this type of bond indicated that the configuration at the specific carbon and the double bond is fixed, यहां फिक्स्ड हुआ है। और ये जो this type of bond indicated the configuration at the specific carbon and the double bond is not fixed, तो केवल आप यहां चेंज कर सकते हो, यहां आपको चेंज नहीं करना है। क्वेश्चन जो दिया है उसका देखो आंसर निकालने का तरीका, लंबे मेथड से ना जाएं क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में। ये वाला जो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, यहाँ OH लगाया हुआ है और यहाँ ये डार्क करके दिया हुआ है, ठीक है, और ये ऐसे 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 और यहाँ पे ये डबल बॉन्ड और ये OH, तो यहाँ तो ज्योमेट्री फिक्स है। इधर आपको दिया हुआ है ये वाला, उसके बाद ये वाला और ये और यहां पे आपको बोला है कि आप इस OH को चेंज कर सकते हो। तो इसी कंसेप्ट पे हम क्वेश्चन को करते हैं। देखो कैसे होगा क्वेश्चन सोल्व, उसको समझने की कोशिश करें। बहुत इजी क्वेश्चन है, अप्रोच आपका सही होना चाहिए। अब जैसे यहां पे ये दिया हुआ है ना, तो मैं चेंज तो केवल इसी मेथड पे चेंज कर सकता हूं, यही चेंज कर सकता हूं, इसी जगह चेंज कर सकता हूं, और तो बाकी मुझे चेंज करना ही नहीं है। चेंज मैं यही कर सकता हूं। तो देखो इधर मैं सबसे पहले यहां डार्क करके दिया हुआ है ना, तो मैं इसको पहले डार्क पे लेके आता हूं, ठीक है। अब ये डबल बॉन्ड जो यहां पे, ये डबल बॉन्ड ये डार्क है, और ये डबल बॉन्ड कौन सा है, ई है। अब मैं इस डबल बॉन्ड को ई पे ही रखता हूं और ये OH में यहीं लगाता हूं। तो सेम ऊपर वाला ही नीचे आ गया, जो ऊपर पार्ट है वही नीचे मैंने बना दिया। मैंने इसको भी डार्क पे लगाया, आ, मतलब ये क्या है, ये है अबाउट द प्लेन है, तो मैंने इसको भी कहां लगाया, अबाउट द प्लेन लगाया। और ये ई है तो मैंने भी इसको ई पे ही रखा। तो सेम कॉन्फ़िगरेशन जो ऊपर है वही नीचे है, सेम अरेंजमेंट। तो ये वाली पीओएस इसमें क्या हो जाएगी, प्रेजेंट हो जाएगी। तो ये वाला, ये वाली पीओएस इस कंडीशन में प्रेजेंट हो जाएगी। तो ये वाला तो क्या हो जाएगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव। इसके अलावा जो भी चेंज करोगे वो ऑप्टिकली एक्टिव ही रहेगा। तो इसमें देखो मैं इसको इस पे लेके जाता हूं और यही ई रखता हूं और इसका अरेंजमेंट ऐसे रखता हूं, दोनों पॉसिबिलिटी ले ली। अब मैं इसको यहां लेके जाता हूं, जेड रखता हूं और इसको यहीं रखता हूं। अच्छा, इसमें एक चीज और होगी, इसमें मैं यहीं रखता हूं। पहले मैंने क्या किया, ये इस पे रखा, ये पॉसिबिलिटी हो गई। अब मैं यहां चेंज करता हूं, इसको यहीं रखता हूं, ई रखा और यहां चेंज कर दिया मैंने, यहां मैं इस पे लेके गया, ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा। फिर इस पे दोनों पॉसिबिलिटी आ गई। अब मैं इसको यहां लेके जाता हूं, इस पे लेके आता हूं, ये जेड रखा और इसको यहां रखा, फिर इसको यहां रखा और इसको जेड कॉन्फ़िगरेशन में रखा, इसको यहां रखा, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव, ये भी optically active, optically active, optically active और ये भी ऑप्टिकली एक्टिव। प्लेन तो लगेगी नहीं ना इसमें। अब इन तीनों पे ये मैंने जो कंडीशन अप्लाई की है जेड जेड, ये अब मैं यहां लेके आता हूं, इस पे लेके आता हूं इसको। तो यहां फिर मैंने क्या किया, इसको ई रखा और इसको ऐसे रखा, फिर मैंने वापस इसको यही रखा और ई, और इसको मैंने ऐसे रखा और इस पे रखा मैंने तो ये जेड, और इसको मैंने ऐसे रखा और फिर वापस इस पे रखा ये जेड और इसको मैंने यहां रखा। तो ये भी ऑप्टिकली एक्टिव, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव, मतलब जितनी पॉसिबिलिटी है लगाने की वो लगा सकता हूं। तो ये भी optically active, optically active, optically active और ये भी ऑप्टिकली एक्टिव। तो टोटल ऑप्टिकली एक्टिव कितने आ गए आपके पास, zero zero seven, seven optically active बनेंगे। एक तो मैंने वो जो ऊपर अरेंजमेंट था वो को वह अरेंजमेंट लगाया नीचे, उसके अलावा जो अरेंजमेंट पॉसिबल है वो सब लगाए मैंने। सेवन आ जाएगा आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, ये सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, the correct order of acidic strength following carboxylic acid. तो देखो ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से देगा, एसिडिटी शो करेगा, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से शो करेगा, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से शो करेगा, ये भी कार्बोक्सिलिक एसिड से शो करेगा। तो ये तो हमें पता ही है कि C H three, C H two, C O H इससे ज्यादा एसिडिक होता है ये वाला, और फिर इससे ज्यादा एसिडिक होता है ये वाला। अब बात आती है बेंजोइक एसिड की। तो बेंजोइक एसिड अगर नॉर्मल होता तो कोई बात नहीं थी, बट इसका क्या लग रहा है, प्लस आर, और प्लस आर लगने से इसकी एसिडिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो मोस्ट एसिडिक तो फर्स्ट आने वाला है, उसके बाद सेकंड आने वाला है। क्यों? अगर ये ओएमई नहीं होता तो थर्ड ज्यादा एसिडिक होता, ओएमई का प्लस आर लगने के कारण इसकी एसिडिटी कम हो गई। उसके बाद थर्ड आएगा और उसके बाद फोर्थ आएगा। ऐसा ऑप्शन चेक करो, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ऐसा ऑप्शन अपने पास डी फोर्थ में है, तो फोर्थ के अकॉर्डिंग इसका आंसर आ जाएगा। इसमें कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, इसकी पीके वैल्यू 4.3 है, इसकी पीके वैल्यू 4.5 है। ये क्या वैल्यू है, पीके वैल्यू है, तो बहुत ज्यादा इफेक्ट तो नहीं आया, बट ये इससे कम एसिडिक हो गया। अगर ओएमई नहीं लगाता तो ये उससे ज्यादा एसिडिक होता। समझ में आ रही है बात? इसकी पीके तो 4.87 होती है और वो तो सबसे ज्यादा एसिडिक है ही है, उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि इसकी पीके वैल्यू 1.89 होती है, तो फर्स्ट तो सबसे ज्यादा एसिडिक होगा ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following reaction product produce propane as a major product? Propane. Zinc क्या करेगा? डी हेलोजिनेशन, तो ये Br2 बाहर हो जाएगा और इसमें बनेगा CH3 double bond CH2 propene. Zinc dilute HCl reducing agent है, ठीक है। एल्किल हैलाइड को कन्वर्ट करता है किसमें, Hydrocarbon में कन्वर्ट करता है। तो यहां जहां Cl लगा है वहां H लग जाएगा, CH3 CH2 और ये CH3, ये लो प्रोपेन बन रहा है। ये इलेक्ट्रोलाइसिस और कौन सा, वो भी कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस। तो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस में क्या होता है, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस में ये CH3, ये CH2, ये CH2 CO minus Na और यहां से रेडिकल जनरेट होता है और ये 2 टाइम्स बॉन्डेड हो जाता है, तो इसमें ये बनेगा। इसमें ये है soda lime decarboxylation, soda lime decarboxylation.
ये सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन है, तो यहां से टूटेगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, C H three C H two minus, और ये यहां से H plus क्या कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, और इसमें भी क्या बन जाएगी, प्रोपेन बन जाएगी। तो सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन में तो CO2 तो बाहर करना होता है, ओके। तो यहां हमें पूछा है प्रोपेन किसमें बन रही है, तो प्रोपेन बी में बन रही है और प्रोपेन डी में बन रही है, बाकी इसमें प्रोपेन बन रही है, इसमें हेक्सेन बन रहा है। तो आंसर जो जाएगा वो चला जाएगा बी और डी। नेक्स्ट, ये सिंपल क्वेश्चन है, total number of hydroxyl group present in molecule of the major product P is. तो यहां पे H2PdBSO4 क्या है, लिंडलार कैटलिस्ट, और कैसा एडिशन होता है, सिन एडिशन। कैसा एडिशन होता है, सिन एडिशन होता है। तो यहां पे सबसे पहले ये बनेगा, यहां पे मैं लेता हूं H2PdBaSO4, और यहां पे पहले ये बनेगा दिस, ये H, ये डबल बॉन्ड, और इधर ये रिंग, ये, ये बन गया, और यहां से आपके पास one two three, one two three, और यहां पे डबल बॉन्ड और ये H, पहले ये बना। अब इसकी रिएक्शन कराई डाइल्यूट KMnO4, ठीक है, क्या है, बेयर रिएजेंट, क्या है, बेयर रिएजेंट, क्या करता है, हाइड्रोक्सिलेशन, क्या करता है, हाइड्रोक्सिलेशन। डबल बॉन्ड पे बेयर रिएजेंट अगर डालते हो तो दो OH का क्या होता है, सिन एडिशन होता है। तो यहां पे आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा ना, वो एक तो बन जाएगा ये वाला OH OH, एक बन जाएगा ये वाला OH OH, और इधर इस रिंग पे भी दो OH, एक OH यहां और एक OH यहां। आपसे पूछा total number of hydroxyl group, hydroxyl समूह की संख्या कितनी है। तो देखो यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, तो आंसर कितना जाएगा, सिक्स। सिंपल क्वेश्चन, सिक्स यहां आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Newman projection P Q R S R seven below. आपको कुछ प्रोजेक्शन दिए हुए हैं और बोल रहा है which one of the following option represent identical molecule. पूछ रहा है यहां से कौन से मॉलिक्यूल आइडेंटिकल है। तो सबसे पहले इनका रीअरेंजमेंट देखते हैं, तो रीअरेंजमेंट मुझे सेम नजर आ नहीं रहा, सीक्वेंस ऑफ एटम सेम मुझे नजर आ नहीं रहा, तो मैं सबसे पहले इनको सिंपल वे से रिप्रेजेंट करने वाला हूं। देखिए आप इधर इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो क्या बनेगा, देखो इधर ये आगे वाला कार्बन है, और सिंपल दिखा देता हूं, ये फ्रंट वाला कार्बन है, फ्रंट वाले कार्बन पे इधर कौन जुड़ गया, सी एच थ्री, और इधर कौन जुड़ गया, ई टी, और इधर कौन जुड़ गया, सी एच थ्री। फिर ये पीछे वाले कार्बन से जुड़ा, पीछे वाले कार्बन पे एक सी एच थ्री, एक सी एच थ्री और ये ओ एच। ये इस कंपाउंड का रिप्रेजेंटेशन है न्यूमांस। सेकंड की बात करूं तो फ्रंट वाले कार्बन पे सी, एक एच जुड़ गया, एक ई टी जुड़ गया, और इसके पीछे जो कार्बन लगा हुआ है उस पे कार्बन, ये ओ एच, ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। पीछे वाले कार्बन पे क्या जुड़ा हुआ है, सी एच टू और ये सी एच थ्री। ठीक है, समझ में आ गई बात। इसकी बात करूं तो इसमें फ्रंट वाले कार्बन पे ये सी एच थ्री, ये ओ एच और ये सी एच थ्री, पीछे वाले कार्बन पे कार्बन, ये एच और ये ई टी और ये ई टी, ये जुड़ गया। फिर इसकी बात करें, आगे वाले कार्बन पे बात करें तो आगे वाले कार्बन पे दो सी एच थ्री जुड़ गए, सी एच टू जुड़ गया, पीछे वाले कार्बन पे एक ई टी जुड़ गया, पीछे वाले कार्बन पे एक ई टी जुड़ गया, एक ओ एच जुड़ गया, और ये सी एच और ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। अब आपको देखना है कि इनमें रिजेंबल मतलब सेम मॉलिक्यूल कौन से हैं। तो देखो आप इधर यहां, यहां ई टी है इस कार्बन पे, इसमें भी ई टी है इस कार्बन पे, बट उस पे दो ई टी हैं, यहां भी दो ई टी हैं, कार्बन पे ओ एच है तो ये तो सेम नहीं है मॉलिक्यूल। तो यहां सेम मॉलिक्यूल अगर हम देखें तो यहां पे देखेंगे, इस इन दोनों को देखो, इन दोनों को देखो, इस कार्बन पे दो ई टी ग्रुप हो गए, इस पे भी दो ई टी ग्रुप हो गए, क्योंकि इसको मैं ई टी लिख सकता हूं। और सी एच वाले जिस कार्बन पे लगा हुआ है, जिस पे लगा हुआ है, उस सी एच वाले कार्बन पे दो मिथाइल और एक ओ एच लगा हुआ है, यहां भी दो मिथाइल ओ एच लगा हुआ है। तो इसका मतलब ये दोनों जो स्ट्रक्चर है क्यू और आर, ये दोनों क्या है, आइडेंटिकल है। ये दोनों क्या हो जाएगी, आइडेंटिकल। तो इसका आंसर जाएगा, वो जाएगा सी, क्यू और आर. नेक्स्ट, ये सिंपल नेमिंग का क्वेश्चन है, आपसे जो पूछा है उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है कि three ethenyl four hydroxy two hydroxy four methyl hex three ene five yne oic acid, इसकी स्ट्रक्चर कौन सी है। तो चेक कर सकते हैं अपन। जैसे सबसे पहले मैं चेन बनाऊंगा, लॉन्गेस्ट चेन मुझे सेलेक्ट करनी है। लॉन्गेस्ट चेन अगर मैं सेलेक्ट करूंगा तो देखो एकदम शॉर्ट में चलते हैं अपन, ये वाली चेन बन जाएगी। तो इसमें दो नंबर पे हाइड्रोक्सी है, हमें टू हाइड्रोक्सी बोला हुआ है, ठीक बात है। फिर यहाँ वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, थ्री नंबर पे ये जो ये वाला है इसका नाम हो जाएगा इथिनिल, तो ये है वाई आएगा इथिनिल, ये है तीन नंबर पे दिया हुआ है वहां पे। फोर मिथाइल, फोर नंबर पे मिथाइल है, थ्री इन दो नंबर पे डबल बॉन्ड है, फाइव आइन पांच नंबर पे ट्रिपल बॉन्ड है, ओइक एसिड, तो स्ट्रक्चर यही आने वाली है, बाकी कोई फॉलो नहीं करेगी। तो सिंपल सा मेथड है, इसमें कुछ नहीं है। Nomenclature आप सबका कर सकते हो, आंसर डायरेक्ट देखेंगे तो पता लग जाएगा कि कहाँ है। अब जैसे इस पे जाओगे तो यहाँ वन टू थ्री, थ्री पे मिथाइल है तो ऐसा ऑप्शन ही नहीं है अपने पास। इस पे जाओगे फंक्शनल ग्रुप को तो कंसिडर करोगे ना, ये चेन बनेगी टू, यहाँ थ्री पे इनाइल है पर यहाँ मिथाइल नहीं है इसलिए ये नहीं होगा। इसमें भी मिथाइल नहीं है, इसमें मिथाइल एब्सेंट है, कहीं नहीं है, इसमें भी मिथाइल नहीं है, इसमें मिथाइल है बट उसकी पोजीशन सही नहीं है, तो आंसर अपने पास केवल एक ही आएगा, डी। नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन था, यहां आपसे पूछा है the Fischer projection of D erythrose is shown below, ठीक है। डी इरिथ्रोज का एक फिशर प्रोजेक्शन दिया हुआ है, D erythrose its isomer are listed are as a P Q R and S in column first, choose the correct relation of P Q R with D erythrose form column second. इसका हमें रिलेशन निकालना है जो कॉलम सेकंड में दिया हुआ है कि उनके बीच क्या रिलेशन होगा। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले इसका आर एस कॉन्फ़िगरेशन डिसाइड कर लो। तो प्रायोरिटी ऑर्डर डिसाइड करूंगा, एक नंबर इसको मिलेगा, दो नंबर ये कार्बन दो ऑक्सीजन से दो नंबर इसको मिलेगा, तीन नंबर इसको मिलेगा, चार नंबर इसको मिलेगा। मैं रोटेट होऊंगा, एक से दो की तरफ गया, मतलब ऐसे रोटेट हुआ, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हुआ, बट लोवेस्ट प्रायोरिटी ग्रुप यहां पे है तो जो आएगा उसका चेंज करना है। Anti clockwise but lowest priority group अगर यहां आ जाए, यहां आ जाए तो आ रहा है उसका चेंज करना है। तो हम इसको आर एस कॉन्फ़िगरेशन से सोल्व कर सकते हैं, इसका भी आर आएगा और इसका भी आर कॉन्फ़िगरेशन आएगा। अब इनको कंपैरिजन करना है जो हमें ऑप्शन में दिया हुआ है। तो इसमें कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे, इसका भी आर आएगा, इसका भी आर आएगा। आप कॉन्फ़िगरेशन तो आपको निकालना आता ही होगा, आर एस कॉन्फ़िगरेशन इजी सा कंसेप्ट है। फिर उसके बाद इसकी बात करेंगे तो इसमें एस आएगा और इसमें क्या आएगा, आर आएगा। इसमें बात करेंगे तो इसमें आर आएगा, इसमें एस आएगा, ठीक है। ये अपने पास फिर लास्ट वाला जो ऑप्शन बचा है इसका हम कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे।
एक मैं एग्जांपल करके बता देता हूं आपको इसका ऑप्शन कैसे निकालेंगे। तो यहां पे देखो एक नंबर इसको मिलेगा, दो नंबर ये कार्बन दो से इसको, तीन इसको और चार इसको। एक से दो क्लॉकवाइज रोटेट हुआ, बट चार यहां पे है, चार इस पे आएगा तो भी जो आ रहा है उसका चेंज करना है, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन जो आएगा वो आएगा एस। अब इस पे बात करते हैं, एक नंबर पे ये मिलेगा, ये कार्बन ऑक्सीजन से कार्बन से, तो दो नंबर इसको मिलेगा, तीन नंबर इसको और चार नंबर इसको। एक से किधर जाना है, चार की तरफ क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा हूं, क्लॉकवाइज, तो इसका भी क्या आएगा, एस आएगा। अब आपको इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन चेंज करने हैं। तो इसका अपने पास उसका क्या था, आर आर, तो पी तो क्या है, आइडेंटिकल, तो पी में तो सेकंड आएगा। इसमें एस आर आ रहा है तो ये क्या है, डायस्टेरोमर, क्योंकि उसका आर आर था, उसका आर आर था, तो ये इसमें आपके पास क्यू एंड आर दोनों में क्या आएगा, वन आएगा। और जो ये है आर आर का एस एस आ रहा है, मतलब मिरर इमेज, तो इसका मतलब ये पेयर ऑफ एनांटियोमर, तो इसका मतलब एस में जो आएगा वो थ्री आएगा। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करने जाएं क्यू और आर फर्स्ट, तो ऐसा ऑप्शन अपने पास सी है, तो सी इसका क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके ठीक है, next, with respect to the compound first four choose the correct statement. The acidity of compound first is due to the delocalization in the conjugated base. तो डेफिनेटली ये H देगा तो नेगेटिव चार्ज तीन जगह क्या दिखाएगा, रेजोनेंस दिखाएगा। Stabilize conjugated base stabilize by resonance, conjugated base stabilized by reso, ठीक है। फिर बोल रहा है तो ये स्टेटमेंट तो सही है। यौगिक the conjugated base of compound four is aromatic, तो इसका हटाऊंगा H तो ये बन जाएगा, तो ये कैसा कंपाउंड है, एरोमेटिक, तो स्टेटमेंट भी सही है। Compound second become more acidic when is NO2 is substituent. Second में अगर मैं NO2 लगाऊंगा तो NO2 electron withdrawing group है, और हमने पढ़ा है कि acidity is directly proportional to electron withdrawing, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाने से उसके कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। The acidity of compound follow as the order, कि फर्स्ट ज्यादा एसिडिक है, फिर फोर्थ ज्यादा एसिडिक है, उसके बाद ना एसिडिटी ऑर्डर सही नहीं है सर, मोस्ट एसिडिक ये वाला होगा, मोस्ट एसिडिक ये वाला होगा, क्योंकि H plus देने के बाद इसका कॉन्जुगेटेड बेस एरोमेटिक बन रहा है, इसलिए मोस्ट एसिडिक यही नेचर का होगा।
इसकी पीके वैल्यू आती है 31.5, इसकी पीके वैल्यू होती है 16, तो इसका मतलब उससे ज्यादा एसिडिक हो गया ये। एसिडिक ऑर्डर अगर अरेंज करूं तो सबसे ज्यादा ये वाला होगा, उसके बाद 5 होगा, ये भी खूब एसिडिक है, triple bonded S, S P, S percent character high है, उसके बाद फर्स्ट होगा, उसके बाद सेकंड होगा और उसके बाद थर्ड होगा। ये करेक्ट एसिडिटी ऑर्डर होगा। ऐसा नहीं है तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो आंसर इसका जाएगा वो जाएगा फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। नेक्स्ट, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। The reaction scheme show below Q R and S are the major product. Major product आपको यहां बताने हैं क्या बनेंगे। तो देखो इस क्वेश्चन को हम लगाएं तो उसके लिए थोड़ा सा हमें सावधानी बरतनी है कि आपको दिया हुआ है ये वाला, यहां पे टर्सी ब्यूटाइल ग्रुप दिया हुआ है और इधर आपको दिया हुआ है ये दो सी एच थ्री दिए हुए हैं और यहां पे आपको बेंजीन दिया हुआ है और इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाई है इससे A L C L three. ठीक है, अब हम क्वेश्चन को लगाते हैं और देखते हैं क्यों क्या बनता है अपने पास। तो यहां होगी फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। कैसे होगी? ये जाएगा, ये कहां अटैक करेगा? इस रिंग पे। तो इसका क्या लग रहा है? टू अल्फा हाइड्रोजन है, टू अल्फा हाइड्रोजन, इसका लग रहा है प्लस एच। यहां नहीं जाएगा क्योंकि यहां स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत ज्यादा है, इसके ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव हो गया प्लस एच के कारण, तो ये पॉजिटिव चार्ज यहां अटैक करेगा और जहां अटैक करेगा वहां से कौन बाहर होगा? H plus बाहर हो जाएगा। तो पहला जो कंपाउंड बनेगा वो ये वाला बनेगा, ये ग्रुप एजिट रह गया, इस पे ये एजिट रह गया, इधर से जुड़ा आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ और इधर आपके पास देखो C double bond O C H two C H two, ये सी एच टू, फिर ये सी एच टू, उसके बाद ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ एच। ये जो नेगेटिव चार्ज है ना यहाँ पे भाई, इसमें ये बनाना C double bond O positive, ठीक है, ये C H two C H two C O minus A L C L three, ये नेगेटिव, तो वहां से H plus जो आया ना वो वापस यहाँ H supply कर देगा और फाइनली ये OH में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये वाला कंपाउंड बनाया अपना Q।
ठीक है, क्वेश्चन में क्या दिया, फिर zinc amalgam HCl H3PO4, तो पहले दिया आपको जिंक अमलगम HCl, कौन सा रिडक्शन हो गया, क्लेमेंसन रिडक्शन हो गया क्या, क्लेमेंसन रिडक्शन हो गया क्या। तो ये क्लेमेंसन रिडक्शन में ये CO group किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये CH2 में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर आपको दिया H3PO4, अब ये H3PO4 जो है वो इस OH ग्रुप को हटाएगा, इस OH ग्रुप को ये हटा लेगा और यहां ये इलेक्ट्रोफाइल है जो यहां अटैक कर जाएगा। तो यहां आगे वाला जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बनेगा, ये, और इधर आपके पास आया C डबल बॉन्ड O, और इधर भी आपके पास ये तो CH2 में कन्वर्ट हो गया, सॉरी ये CH2 में कन्वर्ट हो गया, ये CH2 एक और था, एक CH2 और था, और यहां पे आपके पास आ गया डबल बॉन्ड O। ठीक है, ये CH2, ये CH2 और ये CH2, ये वाला प्रोडक्ट आपके पास बन गया। तो ये वाला जो प्रोडक्ट है वो है आपका R, ये R है। ऑप्शन को ध्यान से देखना। उसके बाद इसकी आगे रिएक्शन करवाई है ग्रिग्नार्ड एजेंट और H2SO4 और हीट। तो यहां इसकी रिएक्शन कराई है CH3MgBr से, तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ये यहां से यहां, और ये हाइड्रोलाइसिस दिया है, पहले ग्रिग्नार्ड एजेंट फिर हाइड्रोलाइसिस, तो यहां क्या सप्लाई हो जाएगी, H plus supply हो जाएगी, तो ये बन जाएगा। अब मैं थोड़ा सा इसको सिंपल वे में रिप्रेजेंट कर देता हूं, ये दोनों एजिट हैं, ये OH और ये CH3। फिर दिया है कंसंट्रेट H2SO4 और हीट, क्या करेगा, डी हाइड्रेशन, H2O बाहर करेगा। तो इधर तो H नहीं है, इस OH के रेस्पेक्ट में ये H2O क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, और फाइनली प्रोडक्ट जो बन जाएगा वो ये बन जाएगा। आंसर। इस बेस पे हम क्वेश्चन चेक करेंगे तो आपसे पूछा है प्रोडक्ट क्या क्या होंगे, तो Q और D, ये वाला प्रोडक्ट अपना D है, ये वाला प्रोडक्ट अपना Q था। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करें तो यहां पे देखो, ऐसा ऑप्शन चेक कर लेना, मैंने सॉल्यूशन बता दिया है, स्क्रीनशॉट लो आराम से और ऑप्शन को चेक करें। ठीक है, तो अब मैं टिक करता हूं, यहां पे आपके पास Q ये वाला ही था और D आपके पास ये वाला था, ये दोनों आंसर चले जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट Consider the following four compound, first, second, third and fourth, और चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। ठीक है, तो ये करना है। तो यहां पे देखो बेसिसिटी हम पढ़ते हैं कि undelocalized lone pair more basic than delocalized lone pair. Undelocalized जो लोन पेयर है वो ज्यादा बेसिक होते हैं देन डीलोकलाइज्ड लोन पेयर। तो ये डीलोकलाइज, ये वाला लेस डीलोकलाइज, ठीक है, इसमें लगा एसआईपी या फिर ऑर्थो इफेक्ट, और इसमें ये वाले अनडीलोकलाइज। तो इजीली अवेलेबल लोन पेयर कहां मिलेंगे आपको? फोर्थ में। ये डीलोकलाइज नहीं हो रहे तो आसानी से, क्योंकि बल्कि ग्रुप है, यहां रिपल्सन हो रहा है, ये वाला रेजोनेंस बंद हो चुका है और ये वाला रेजोनेंस भी बंद हो चुका है, NCH3 group out of the plane हो चुका है, इसको मैं बोल दूं सर इफेक्ट। ये लीस्ट बेसिक ये रहेगा, ये वाला मोस्ट बेसिक रहेगा, ये वाला मोस्ट बेसिक रहेगा। तो बेसिसिटी का ऑर्डर जो अब अरेंज करें, द ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी कि सेकंड सबसे ज्यादा है तो गलत है, नहीं है। The magnitude of PKB difference between first and second is more than that between third and fourth. इनके और इनके बीच का मैग्नीट्यूड, मैंने बोला ये बहुत हाईली बेसिक है, मोस्ट बेसिक, और ये लीस्ट बेसिक हुआ। तो मोर बेसिक और लीस्ट बेसिक के बीच में तो डिफरेंस ज्यादा आएगा ना। और ये बोल रहा है कि the magnitude of PKB difference between first and second is more than that between third and fourth, तो, तो गलत हो गया, क्योंकि ज्यादा डिफरेंस कहां आएगा, लीस्ट बेसिक और मोस्ट बेसिक में सबसे ज्यादा डिफरेंस आएगा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। Resonance effect is more in third than in fourth, definitely इसमें रेजोनेंस लग रहा है, ये रेजोनेंस शो ही नहीं कर रहा, तो ये तो सही है। स्टेरिक इफेक्ट में compound fourth is more basic than third, तो ये मैंने बोला है। सर इफेक्ट मतलब स्टेरिक इनहिबिशन, ये स्टेरिक इफेक्ट होने के कारण तो नाइट्रोजन के लोन पे रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं हो रहे, ये group out of the plane हो गया, तो ये भी सही है। तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा सी और D. Next, ये क्वेश्चन है, यहाँ पे सिक्स करना है आपको, उसके बाद हमें सोल्व करना है कि the consider the following transformation of a compound. एक पी कंपाउंड है, PtH2 डाला तो ये बना, अक्स कोई रिएजेंट डालूंगा फिर KMnO4 H2SO4 heat करूंगा तो ये वाला कंपाउंड बनेगा, और यहाँ पे NaNH2 और इसके रिएक्शन साथ कराऊंगा तो ये ऑप्टिकली क्या बनेगा, एक्टिव बनेगा। ऐसा कंपाउंड आपको देखना है कि कौन सा है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी तो सारे कंपाउंड की है, फॉर्मूला सारे फॉलो कर रहे हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग अपन चलेंगे कि कौन सा करेगा कौन सा नहीं करेगा। तो मैं एक बार इस कंपाउंड को लेके चेक करता हूं, इस कंपाउंड को लेके चेक करता हूं सी को कि पी ये तो नहीं है, और रिएक्शन को हम आगे बढ़ाते हैं। तो पी जो कंपाउंड है वो अपने वाला ये वाला एक बार मैं ये लेके चेक करता हूं, चेक करना पड़ेगा रिएक्शन को, क्या कंडीशन फॉलो होती है नहीं होती, रिएक्शन में बताऊंगा तो वो सारी समझ में आ जाएगी आपको, ठीक है। अब देखो सर, पी की रिएक्शन NaNH2 से करवाओ, NaNH2, यहाँ H है, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, फिर C six H five C O और ये सी एच थ्री। चलो इसको बाद में लिखते हैं। तो पहले आपके पास बनेगा ये वाला कंपाउंड, मैं इस कंपाउंड को लेके बात स्टार्ट करता हूं। ये H है, Na NH2 H को हटा लेगा, ये बन जाएगा, ठीक है, C triple bond C minus Na plus. इसकी रिएक्शन करवाइए किससे, C six H five C O और ये सी एच थ्री से। तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, क्या बना, ये बन गया क्या, इधर सी ट्रिपल बॉन्ड सी और ये O minus, ठीक है, और इधर सी एच थ्री और इधर सी सिक्स एच फाइव। आगे क्या दिया हुआ है, हाइड्रोलाइसिस और हीट, H three O plus और हीट। तो एच थ्री ओ प्लस दूंगा, हीट दूंगा, तो पहले यहां H supply होगी, ये बनेगा triple bond triple bond C O H C H three और ये सी सिक्स एच फाइव। अब एसिडिक मीडियम दिया हुआ है और हीट दिया हुआ है, तो क्या बाहर होगा, एच टू ओ बाहर होगा। अब इधर तो H है नहीं, तो यहां सी एच टू एच ये बाहर हो जाएगा और यहां बन जाएगा ये वाला compound C triple bond C, और इधर आपके पास ये C six H five double bond C H two. इस कंपाउंड के लिए ये जो कंपाउंड बना है ये आर बना है, और ये क्या है, ऑप्टिकल एक्टिव है क्या? कंपाउंड ऑप्टिकल एक्टिव है तो डेफिनेटली ऑप्टिकल एक्टिव है, क्योंकि यहाँ पे इसमें क्या है, कायरल सेंटर है, और वन कायरल सेंटर होने पे कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होता है। तो ये सेट हो रहा है मेरा। अब मैं दूसरी सीक्वेंस की रिएक्शन चलाता हूं, क्लियर? दूसरी सीक्वेंस की रिएक्शन हम चलाते हैं, समझ में आ गया? अब चलो देख, ठीक है। दूसरी सीक्वेंस की रिएक्शन, अक्स कोई रिएजेंट लेना है और ऑप्टिकली एक्टिव बनाना है। तो ये मैंने ये वाला कंपाउंड लिया था, जैसे मैं एक बार देख लेता हूं, ये वाला। अब मैं लेता हूं यहां ये वाला reagent PDC quinoline, PDC quinoline, ठीक है। तो ये syn addition of two H two, H two का यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिन एडिशन हो जाएगा। तो यहाँ ये बन जाएगा, ये do not reduce double bond, do not reduce double bond, ये डबल बॉन्ड को क्या नहीं करता है, रिड्यूस नहीं करता है। तो यहाँ ये बन जाएगा, ये वाला हो गया, ये हो गया डबल बॉन्ड, और यहाँ पे हो गया सी एच टू। अब इसकी रिएक्शन किससे करवाई है, KMnO4 H2SO4 heat, KMnO4 H2SO4 और हीट। तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जब ऑक्सीडेशन करेगा तो डबल बॉन्ड का ऑक्सीडेशन करेगा, तो यहां से टूटेगा और ये यहां से टूटेगा, तो इधर तो क्या बनेगा, ये सी ओ एच और इधर ये सी ओ एच और इधर, इधर आपके पास बन जाएगा ये सी ओ एच। अब इसमें क्या कैसा कंपाउंड बनना चाहिए, ऑप्टिकली एक्टिव एसिड। और ये मैंने बोला था इसको 6 हम पढ़ेंगे, तो यहाँ पे क्या ऑप्टिकली एक्टिव है क्या, तो जी हाँ ऑप्टिकली एक्टिव है, ये कायरल सेंटर हो गया, इसका मतलब इससे हमारी कंडीशन फुलफिल हो रही है, तो आंसर भी यही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर की बात करें तो ये तो आएगा बी और ये आएगा सी। अक्स ये वाला है, लिंडलार कैटलिस्ट है, और ये वाला है। तो ये क्वेश्चन थे Hydrocarbon GOC Nomenclature में जो क्वेश्चन आए हुए हैं 2016 टू 2020। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Halogen derivative, Grignard reagent, carbonyl compound, alcohol phenol ether, उनसे कौन-कौन से क्वेश्चन आए उनके लिए मिलते हैं। Okay, thank you.